में तरो दो दिन पहले सुप्रिम कॉर्ड का एक जज्जमेंट आया जिस आधार कार्ड के नाम पर पूरे हिंदुस्तान में कॉंग्रेस के लोग नाच रहे थे और नजाने देश के लोगों को क्या कोई बड़े जड़ी बुट्टी दे दी है को जो उनके हर संकटों से मुक्ताज देलाएगी उस आधार कार्ड पर के वो खेल खेल रहे थे सुप्रिम कॉर्ड से ऐसी डाट पड़ी है आज सवाल ये है प्रदान मंत्री जी देश पूछना चाहता है इस आधार कार्ड के पीछे कितने रुप्ये खर्च हुए ये रुप्ये कहां गए आधार कार्ड का लाप किसको मिला सुप्रिम कॉर्ड ने जो सवाल उठाए है ये सवालों के जवाब ये देश की जनता मांगती है आप से नवजवान बित्रों में आज एक बात पहली बार आपके सामने रखने जा रहा हूँ पिछले तीन साल से मैं लगातार गुजराज की तरफ से प्रधान मंत्र को चिठ्ठी लिखता रहा हूँ और मैंने आधार कार्ड के सवन में गंबीर सवाल उठाए थे मैंने उनसे चेतावनी दी थी कि गुजराज हमारा सिमावर्ती राज्य है आप इस प्रकार से किसी के बाध्यम से किसी को भी आधार कार्ड देते जाओगे तो हिंदुस्तान में जो इंफिलिक्टेशन करने वाले लोग हैं उनको बढ़ावा मिलेगा पड़ोसी देशों के लोग हमारे याँ गुज जाएंगे गेर कानूनी तरीके से वो नाधिरिक बन जाएगे हक चिलनेंगे हमारा आप इस प्रगंबीरता से सोचिए मैंने उसकी पधधिके सबन में सवाल उठाये थे आज जो सुप्रीम कौट दे जितने सवाल उठाये हैं वो सारे सवाल तीन साल पहले मैं देश के प्रधान मंत्री के सामने उठा चुका हूँ मैंने प्रधान मंत्री से आगरा किया था कि आप नेस्टल सिकूरिटी काउंसिल की मिटिंग मुलाईए मुख्य मंत्रियों को इस विशे में डिबेर कीजिए चर्चा कीजिए आधार कार्ड के नाम पर इस देश पर एक नया संकित लाओगे आप इस पर गंभीरता से सोचो उन्हेंने नहीं सोचा लेकिन सुप्रीम कौट डेक अंडा मारा तब उनको समझ में आएगा